मीटिंग के साथ इनकी कटिंग चाय चलती रही क्योंकि उस्मान भाई की डेरी चलती रही लॉक्डाउन में जिन्दगी चली क्योंकि लोकल दुकाने चली खाता वुक्की ओर से इन सभी लोकल दुकानदारों को दिल से सला आजकल स्मार्टफोन के साथ आप्स मेकर भी डार्क मोड का इस्तेमाल करने लगे हैं वाट्साप, फेस्बुक मेसेंजर और ट्विटर पर डार्क मोड मिलने लगा है इतना ही नहीं Android 10 में गूगल ने सिस्टम वाइड डार्क मोड का ओप्शन भी दे दिया है डार्क मोड दिखते में तो अच्छा लगता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आपकी नाज़ुक आँखों के लिए बेहत खतरनाग भी साबित हो सकता है इस समय स्मार्टफोन के अलग-अलग एप्स के लिए डार्क मोड फीचर काफी ट्रेंडिंग में है डार्क मोड ओन होने पर स्मार्टफोन की डिस्प्ले डार्क या ब्लैक कलर में नज़र आती है जिसकी वज़े से कम रोशनी आखों में जाती है और जादा देर तक आप फोन का इस्तेमाल बिना थके कर सकते हैं लेकिन डार्क मोड जहां दिन में ठीक रहता है वही रात के समय में ये खतरनाग साबित हो सकता है अगर आप लंबे समय से अपने स्मार्टफोन पर डार्क मोड इस्तमाल करते हैं तो बाद में आपकी आँखे उसे ही अडॉप्ट कर लेती हैं और वाइट कलर का टेक्स पढ़ना जादा बहते रगता है लेकिन जब आप लाइट मोड पर जाते हैं तो इसका असर आपकी आँखों पर बढ़ता है और विजन कमजोर होने लगता है डार्क मोड का जादा इस्तमाल आँखों की बिमारी का कारण बन सकता है लाइट से डार्क टेक्स के भी स्विच करने के बाद आपकी आँखे अचानक इस चेंज को अडोप्ट नहीं कर सकती और ऐसे में ब्राइट बॉर्न की स्थिती भी देख सकती है American Optometric Association के मताबिक डार्क मोड इस्तमाल करने वाले लोगों में एस्टी गिमानिजम नाम की बिमारी सामने आ रही है जिसमें एक आँख या फिर दोनों आँखों के कौनिया का शेक कुछ अजीब सा हो जाता है और बलर दिखने लगता है जिसकी वज़र से लोग वाइट बैग्राउंड पर ब्लैक टेक्स के मुकाबले ब्लैक बैग्राउंड पर वाइट टेक्स आसानी से पढ़ सकते हैं डिस्प्ले ब्राइट होने पर आईरिस छोटा हो जाता है जिससे कम लाइट आँख में जाए और डार्क डिस्प्ले के साथ उल्टा होता है ऐसे में आँख के फोकस पर असर पड़ता है आँखो पर डार्क मोड की वज़र से अगर कोई नुकसान नहीं होने देना चाहते हैं तो आपको डार्क मोड और लाइट मोड दोनों को बीच बीच में स्विच करते रहना चाहिए जहां तक समभव हो स्मार्ट फोन के डिस्प्ले की व्राइटनेस कम ही रखनी चाहिए दिन में लाइट मोड का इस्तमाल करें जब की रात में डार्क मोड का इस्तमाल करना ठीक रहेगा